आज हम आपको बदाने जा रहे हैं कि इन सितारों के हमसक्ल मानते हैं भीक जरह सोचिए यदि कोई सलमान खान का हमसक्ल किसी जगह पे है तो अपने आपको वो कितना भाग्यसाली मैशूस करता होगा जरह सोचिए यदि अमिता भच्चन के जैसे आवाज वाला कोई है तो अपने आपको वो कितना अच्छा मानता होगा जरह सोचिए कि यदि दीपका पादकूर के जैसे दिखने वाई लड़की है तो वो कितनी इतराती होगी तेकिन आपको यह जानकर हैरानी होगी कि सितारी ह वो सितारे जो Bollywood के स्टार हैं वो सितारे जिन्होंने सिंगिंग में या क्रिकेट में पूरे दुनिया में अपने बात साथ रखी है तो इनकी हमसक्त वाला बंदा भीक मांगने पर मजबूर है उनकी हमसक्त वाला बंदा पाई पाई को मोताज है तो आएए दिखाएं आपको वैसे सितारों की फेरिस्ट जो जिनके हमसक्त एक एक पाई को हैं मोताज एक दिन में एक लाग कमाता था अब दो साल से बिरोजगार हूं अमन रितिक प्रोशन के हमसक्त लामन एक लंबे अर्से से रितिक की में मिक्री कर रहे हैं अमन के जिन्दगी में किसी फिल्मी कहानी से कम नहीं है एक वक्त लाखों की कमाई करने वाले अमन पाई पाई को मोताज है अपनी बेबसी जाहिर करते हुए अमन कहते हैं कि पिछले दो सालों से बिरोजगार बैठाओं एक वक्त था जब एक दिन में एक लाक रुपे तक या उससे जादे की कमाई करता था आज से दस साल पहले हमारी बहुत डिमांड हुआ करती थी काम इतने होते थे कि कई बार ना बोलना पड़ता था कि नाच मैं एक एक पाई को मोताज हूँ हमको कोई काम नहीं मिल पा रहा है अनेल कपूर के हम सकल आरिफ खान आल इंडिया लुक अलाइक असोसियेशन के प्रेसिडेंट भी है आरिफ पताते हैं कि हमारे असोसियेशन की अंतगत पूरे देश भर में 400 आर्टिस्ट जुड़े हुए हमारे आपको मोदी अर्विंद केजरिवाल महत्मा गाधी की तरह दिखने वाले आर्टिस्ट मिल जाएंगे देखिए असोसन में ऐसे कई सदस्त भी हैं जो महज शौकिया तोर पे काम करते हैं और ये उनकी उपरी आमदनी है वही कुछ हम जैसे लोग हैं जिनकी पूरी रोजी रोटी भी इसी पे निरभर है प्रेसिडेंट होने के नाते म मैं उनकी मदद करूँ लेकिन कई सारे लोग इस समय बुखमरी के कगार पे हैं ऐसे कई सारे लोग हैं जो बहुत बड़े स्टार के हमसकल हैं आज वो रोजी रोटी भी नहीं चला पा रहे हैं घर में और उनकी पूरी लाइफ स्टाइल बरबाद हो चुकी है